जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज निहंग सिखों की चर्चा देश भर में हो रही है और ये किसको पसंद नहीं होगा कि उसकी चर्चा देश भर में हो। भाई कोई भी हो, आज के समय में हर कोई यही चाहता है कि उसकी चर्चा हो, लेकिन अगर वो चर्चा गलत तरीके से हो तो कहीं ना कहीं वो गलत होता है, क्योंकि वो गलत कारणों से हो रही है और कोई नहीं चाहता कि गलत कारणों से उनके बारे में कोई भी बात करे। लेकिन निहंग सिखों की जो आज चर्चा हो रही है वो गलत कारणों से ही हो रही है। और क्यों हो रही है इसका कारण हम सभी जानते हैं कि सिंघू बॉर्डर पर जो घटना हुई है उसके कारण कई सारी चीज़ें निकल कर सामने आई हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने तक अपने हाथ खड़े कर लिए कि भैया हम तो खुद इनसे परेशान हैं, हम कुछ नहीं जानते। मतलब इस प्रकार की बातें निकल कर सामने आ रही हैं। राकेश टिकैत ने इसको लेकर दुख जताया और कहा है कि भाई पुलिस जांच में जो भी कुछ होगा वो चीज़ें सामने आ ही जाएंगी। प्रियंका गांधी पता नहीं वहां पर जाकर अनशन करेंगी कि नहीं कहीं। लखबीर सिंह जिसकी कि नृशंस हत्या करी गई है उसके परिवार को न्याय दिलाएंगी नहीं दिलाएंगी, क्योंकि न्याय अभी बहुत दिला रही है। लखीमपुर खीरी में इन्होंने बहुत न्याय दिलाया है, तो हो सकता है यहाँ पर भी वो अनशन पर बैठी मिले या 45 लाख का मुआवजा और सरकारी नौकरी की मांग करते हुए दिखें। पर इसकी संभावना मुझे काफ़ी कम लगती है, क्योंकि ना दिल्ली में भी चुनाव है और ना ही केंद्र के चुनाव है। जहाँ चुनाव होते हैं वहाँ पर मांगे भी तेज़ हो जाती हैं। ये बात आम जनता को समझ लेनी चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग राजनीति की बात नहीं कर रहे हैं, इस वीडियो में हमसे समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि कई लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि भाई आखिर nihang sikh कौन होते हैं, और वो लोग मतलब लोग जानना चाह रहे हैं nihang sikh कौन होते हैं। तो ज़रा जानते हैं इनके थोड़े से इतिहास के बारे में कि जिन लोगों ने अफगान के अफगान से आने वाले आक्रामक लोगों से लड़ाई करी थी उन लोगों का थोड़ा सा इतिहास और आज के परिवेश में उनकी क्या परिभाषा है। सिंघू बॉर्डर पर किसानों के प्रदर्शन वाली जगह पर एक शख्स की हत्या हुई है। हत्या के कई दिल दहलाने वाले वीडियो सोशल मीडिया पर तैर रहे हैं। हत्या के आरोप निहंग सिखों पर लगा है। कभी गुरु गोबिंद सिंह की इस फौज के बहादुरी के किस्से सुनाए जाते थे, लेकिन पिछले कुछ वक्त से nihang sikh गलत वजहों से ही लगातार चर्चा में बने हुए हैं और ये चर्चाएं भी कोई अच्छी नहीं है। निहंग सिखों से जुड़ा सबसे पहला सवाल ये उठता है कि आखिर nihang sikh कौन है, उनका इतिहास क्या है। दरअसल ये पुराने सिख योद्धाओं से निकला एक समूह है। कहा जाता है कि 1699 में जब गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा बनाया गया था तो उसके साथ ही निहंग सिखों की भी उत्पत्ति हुई थी। ये लोग आज भी धर्म संप्रदाय से जुड़ी जगहों पर रहते हैं। nihang ने 18वीं और 19वीं शताब्दी में मुगल और अफगान घुसपैठ का मुकाबला किया। अफगान आक्रमणकारी अहमद शाह अब्दाली का निहंगों ने जमकर सामना किया था। लेखक और इतिहासकार पटवंत सिंह निहंगों को पौराणिक और कट्टर सेनानियों के रूप में वर्णित करते हैं, जिन्होंने गुरु गोविंद सिंह के समय से अब तक कई युद्ध जीते। 1818 में महाराजा रणजीत सिंह के सरकार या खालसा बनने श्रेय काफी हद तक nihang योद्धाओं को जाता है। सिखों का इतिहास में खुशवंत सिंह ने लिखा है कि मुल्तान की विजय ने पंजाब में अफगान प्रभाव को समाप्त कर दिया और दक्षिण में मुस्लिम राज्यों के ठोस आधार को तोड़ दिया और इसने सिंध का रास्ता भी खोल दिया। 1849 में ब्रिटिश साम्राज्य के वक्त में सरकार खालसा के पतन ने निहंगों के प्रभाव को भी काफ़ी हद तक कम कर दिया था।
लेकिन nihang का मतलब क्या होता है? nihang का मतलब है संस्कृत, फारसी, श्री गुरु ग्रंथ साहिब के इसके कई अर्थ निकलते हैं। जैसे गुरु शब्द में इसका मतलब तलवार, घड़ियाल, मगरमच्छ, घोड़ा आदि। वहीं गुरु ग्रंथ साहिब में इसका मतलब एक जिद्दी, निडर व्यक्ति है। पोशाक और हथियार में कुछ खास चीज़ें होती हैं, जैसे कि नीले कपड़े, योद्धा शैली की पगड़ी जिसमें अर्धचंद्रकार दोधारी तलवार बैज होता है, तलवार होती है, जंगी कड़ा या लोहे का कंगन होता है, करतार या कमरबंद खंजर होता है, ढाल होती है, युद्ध के जूते होते हैं, टोढ़ाधार बंदूक या राइफल होती है। वर्तमान समय के निहंगों के तीन मंडल हैं। इसमें तरुणा दल, युवा बल, बुद्ध दल बुजुर्गों का शामिल है। इसके अलावा कुछ ऐसे भी हैं जिन पर कोई केंद्रीय केंद्रीकृत नियंत्रण नहीं है। निहंगों पर भांग आदि के सेवन के आरोप हमेशा लगते रहते हैं, जिनकी सिख धर्म में मनाही है, लेकिन nihang परंपरा का हवाला देते हुए इसके उपयोग को सही ठहराते हैं। सिख बुद्धिजीवियों का मानना है कि वर्तमान निहंगों में से कई सिख आचार संहिता की तुलना में बाहरी ड्रेस कोड पर अधिक जोर देते हैं। आरोप है कि आपराधिक तत्व भूमाफिया जब अब निहंगों से जुड़ गए हैं, जिससे दिक्कतें बढ़ी हैं। वर्तमान में कुछ nihang प्रथाएं मुख्यधारा की सिख परंपराओं के विपरीत हैं। बता दें कि कोरोना लॉकडाउन के वक्त पटियाला में पुलिस पर nihang सिखों ने हमला किया था, तब कुछ nihang sikh एएसआई का हाथ काट कर फरार हो गए थे। दिल्ली में 26 जनवरी के दौरान जो प्रदर्शन हुआ था, उसमें भी कई वीडियोज ऐसे आए थे जिसमें निहंगों के ऊपर सवाल खड़े कर दिए थे। जाहिर सी बात है, किसान आंदोलन में भी खालिस्तानियों के, पाकिस्तानी आईएसआई के घुसने के आरोप लगातार लगते ही रहते हैं और संयुक्त किसान मोर्चा हो या भारतीय किसान यूनियन, ये भी लगातार इस बात को बोलते रहते हैं और इन लोगों से पल्ला, देखिए इस मामले में भी संयुक्त किसान मोर्चा ने इससे पल्ला झाड़ लिया कि भैया हम लोग तो खुद इनसे परेशान। तो ऐसे में एक ऐसे संगठन जो कि एक बहुत ही पौराणिक जगह से निकल कर आता है, उसके हमें आज के विचारों से तालमेल बिठाने में कहीं ना कहीं या तो परेशानी हो रही है या फिर वो लोग आज की चीज़ों से मतलब तालमेल जो है नहीं बिठा पा रहे। एक वीडियो और इसका वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि भाई हम तो मोदी को जलाएंगे। मतलब ये किस प्रकार की मानसिकता के साथ आ रहे हैं, मोदी को क्यों जलाएंगे आप लोग, भाई क्या कारण है, कारण भी बता देते इसके साथ साथ। आप लोगों को यदि कुछ कहना है तो comment सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।